तो यहां पर हमरे पास question है, A एक matrix दिया हुआ है, B भी एक matrix है, और C equal to A into B A transpose दिया हुआ है, ठीक है, और हमें इसकी value पता नहीं है, यहां पर C to the power N है, ठीक है, इससे पहले हम लोग A into A transpose करके देखते हैं क्या आता है, ठीक है, तो यह cos theta sin theta sin theta minus cos theta, ठीक है, इसी को इसी matrix से multiply कर से, cos theta sin theta sin theta minus cos theta, ठीक है, multiply करते हैं, तो कितना जाएगा, cos square theta plus sin square theta, यहां पर क्या जाएगा, cos theta sin theta minus sin theta cos theta, ठीक है, यहां पर, sin theta cos theta minus cos theta sin theta, ठीक है, और इसको multiply करेंगे, sin square theta plus cos square theta, ठीक है, इसको simplify करोगे, तो यह क्या जाएगा, identity, इसका मतलब A into A transpose क्या आगया, identity आगया, simply अगर हम, similarly, अगर हम A transpose को A से multiply करेंगे, तो भी हमारे पास identity आगया, ठीक है, इसी quantity को हम लोग यहां पर use करेंगे, हमें c to the power n calculate करना है, ठीक है, तो पहले हम, c हमें दिया हुआ है, a, b, a transpose, ठीक है, अगर हम c square calculate करते हैं, तो क्या आगया, a, b, a transpose into a, b, a transpose, ठीक है, a transpose into a क्या देदेगा, identity, यह क्या बन जागा, a into b square a transpose, ठीक है, c cube अगर हम calculate करते हैं, c cube कितना आगा, a, b square, a transpose, c square into c, a, b into a transpose, ठीक है, फिर से यहां पर अगर आप देखोगे, फिर से यहां पर देखोगे, तो यह दोनों मिलके फिर से क्या देदेगा, identity देदेगा, ठीक है, यहां से फिर से calculation पर यह क्या आजागा, a, b cube, a transpose, इसका मतलब, pattern हमें देख रहा है, तो c to the power n की value कितनी हो जाएगी, a, b to the power n into a transpose, ठीक है, तो इस value को हम लोग इस वाले part में use करेंगे, हमें क्या निकालना है, a transpose, c, c to the power n into a, ठीक है, तो हमें calculate करने, a transpose, c to the power n into a, c to the power n की value यहां पर put करते हैं, यह क्या हो जाएगा, a transpose, a, b to the power n, a transpose into a, ठीक है, यह identity और यह identity बन जाएगी, तो finally हमरे पास कितना जाएगा, b to the power n, ठीक है, और b matrix हमें already given है, b matrix है, 1, 0, minus 1, 1, ठीक है, तो b matrix है, 1, 0, minus 1, and 1, ठीक है, तो b to the power n हमें calculate करना है, ठीक है, b to the power n calculate करना है, ठीक है, ठीक हम बी स्क्वार करते हैं, ठीक है, ठीक है, बी स्क्वार यहां पर कितना होगा, 1, 0, minus 1, 1, into 1, 0, minus 1, into 1 इसको multiply करें कितना हैगा First element, हमारे पास 1 आ जाएगा Second वाला, 0 आ जाएगा यहाँ पर कितना हैगा minus 1, minus 1 into minus 1 minus 2, और ये वाला पार्ट फिर से 1 देदेगा ठीक है, तो b2 की value यहागी b3 कितना होगा b2 हो जाएगा, b2 into b ठीक है, b2 हमारे अल्रेड केलिक्विट कर चुके है इसको हमें b से multiply करना है 1, 0, minus 1, into 1 ये कितना हो जाएगा फिर से, देखो गया तो ये तीनों element फिर से चेंज नहीं होगा, और ये वाला element minus 3 हो जाएगा ठीक है, इसका मतलब क्या हो गया कि b, जो value है, वो ये जितना हो रहा है, यहाँ पर वो minus times आ रहा है ठीक है, तो हम इसको similarly b to the power n की value हम क्या लिख सकते है 1, 0, minus n, into 1 ठीक है, तो ये हमारा b to the power n की value है और यही हमारा, यही हमारी इसकी value है, जो हमें calculate करनी थी यही क्योंकि n की equal था तो हमारा final answer क्या हो जाएगा final answer आप do option आप यहाँ पर mark कर सकते हूं ठीक है